Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए अट्ठारह हजार रुपए के पचास शेयर्स झोली में भर लो, नेक्स्ट हिंदुस्तान यूनिलीवर बनने वाला है ये शेयर। अब आप कहोगे कैसे इतना कॉन्फिडेंस कैसे है आपको इस शेयर में? क्योंकि ये मुझे कॉन्फिडेंस नहीं है, ये इंडिया का कॉन्फिडेंस है, क्योंकि ये इंडिया का शेयर है। अब आप कहोगे इंडिया का शेयर, आपने देखा होगा, सुना होगा इंडिया का एसी वोल्टास, लेकिन ये वोल्टास शेयर नहीं, वोल्टास की जो मेजर कंपनी है यानी कि टाटा, टाटा सन्स, टाटा आ, मैं कहूँगा टाटा ग्रुप, टाटा सन्स, उसी का ये शेयर है और अगला हिंदुस्तान यूनिलीवर बन सकता है ये शेयर। जरा देखते हैं कौन सा शेयर है, क्या टेक्निकल है, क्या फंडामेंटल है, ऐसा क्या है इसमें इतना दम क्या है कि हिंदुस्तान यूनिलीवर बन सकता है। उन सारी बातों पर फोकस करते हैं छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप बहुत सारी चीज़ें मिस कर रहे हो। जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब करें, यहाँ पे आपको बेहतरीन इंफॉर्मेशन मिलती है, चाहे ग्लोबल मार्केट्स की अपडेट हो, चाहे क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स हो, चाहे अभी लेटेस्ट डाबर का रिजल्ट आया है, या फिर बेहतरीन स्टॉक्स लॉन्ग टर्म के लिए, intraday ट्रेडिंग के लिए काफ़ी चीज़ें इंपॉर्टेंट चीज़ें। देखिए अभी हमने बात करी थी एस्कॉर्ट्स की, उसके बारे में भी आप देख सकते हो यहाँ पे। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और ज्वाइन बटन पे क्लिक कर ले, क्योंकि ज्वाइन बटन पर क्लिक करके आपको डिटेल्ड technical analysis की सीरीज आपको मिलेगी। ये चीज़ है। अब हम सीधे लेके चलते हैं आपको इस शेयर की तरफ, बात करते हैं इसकी, जिसके जिसका नाम है टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड। क्यों इसको कहा जा रहा है हिंदुस्तान यूनिलीवर आने वाले टाइम का, जरा सोचिए। टाटा ने पूरी की पूरी रिस्ट्रक्चरिंग कर दी अपने शेयर्स में। रिस्ट्रक्चरिंग समझिए, टाटा यहाँ पे एफएमसीजी से एक प्लेयर को आगे लेके आने वाला है। पहले आपने देखा होगा, पहले का अभी भी आपने बहुत सारी companies Tata coffee, Tata global beverage नाम सुना होगा आपने, वो ये टाटा कंज्यूमर ही है अब, Tata global beverage. Tata chemicals में आपने देखा होगा टाटा सॉल्ट वहां पे पड़ा था, टाटा सॉल्ट वहां से उठा के इधर ले आए। टाटा संपन्न आपने सुना होगा, बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं एफएमसीजी के, टाटा संपन्न के मिर्च मसा-, मसाले। तो ये पूरा का पूरा मान के चलिए, जैसे आपने देखा होगा आईटीसी के बहुत सारे एफएमसीजी के प्रोडक्ट्स आते हैं, ये सब अब टाटा भी इस सेगमेंट में अपनी बेवरेजेस एंड ऑल सब कुछ एक जगह पे यहाँ पे शिफ्ट करके टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स, जो कंज्यूमर प्रोडक्ट्स हैं, टी, कॉफ़ी, वाटर। और अभी आपने कुछ टाइम पहले देखा होगा कि पेप्सिको, पेप्सिको से भी इसने, अ, स्टेक अपना खरीद लिया एक जॉइंट वेंचर के वहाँ पे। तो ये सारी इंफॉर्मेशन जो है आप देखिए, समझिए, तब आपको लगेगा हाँ पूरा पैसा, पूरा Investment टाटा का यहाँ पे जा रहा है, जो कि अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। और स्टॉक भी पॉजिटिविटी दिखा रहा है नो डाउट। अभी देखिए 368 के प्राइस पे पड़ा हुआ है। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन, छोटा शेयर नहीं रह गया, बहुत बड़ा शेयर हो गया, 34,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, बड़ा शेयर कहूंगा मैं इसको। और कई बार मैं इसके बारे में पहले भी बात कर चुका हूं। अभी आपको लग रहा होगा यार पी तो बहुत महंगा, देखिए वैल्यू सस्ती नहीं आती, इस चीज़ को ध्यान दें। प्रमोटर होल्डिंग 34% के आसपास की है और अभी सारा का सारा बाकी देखिए डेट 1500 करोड़ के आसपास का, लेकिन काफ़ी रिस्ट्रक्चरिंग अभी यहाँ पे चल रही है। इन पैरामीटर्स का भी आपको हो गया। अगर मैं रिजल्ट्स आपको दिखाऊं तो अभी कोई ज़्यादा महत्व नहीं रखता है ये पुराना डेटा, क्योंकि पूरी की पूरी रिस्ट्रक्चरिंग चल रही है, इधर से उधर उठ के आ रहा है सामान, कुछ टाटा केमिकल के साथ रिस्ट्रक्चरिंग हुई है, टाटा सॉल्ट इधर उठ के आया, तो वो काफ़ी रिस्ट्रक्चरिंग है, जो आने वाले क्वार्टर्स की परफॉर्मेंसेज होंगी उसके ऊपर मेन दारोमदार रहने वाला है। अब ये तो आपने टाटा जो है कंज्यूमर की डिटेल देखी, लेकिन टेक्निकल लेवल पर आप देखोगे मज़ा आ जाएगा आपको कि टेक्निकल लेवल पर कहाँ स्टैंड करता है। जरा सीधे लेके चलता हूँ आपको टेक्निकल्स पे। टेक्निकल्स एक रिटेल इन्वेस्टर के लिए मैं कहूँगा बहुत बड़ा हथियार होता है। ये मान के चलिए रिटेल इन्वेस्टर के लिए technical analysis एक काइंड ऑफ ब्रह्मोस मिसाइल है। ब्रह्मोस, सोचिए, ब्रह्मोस मिसाइल है जो इंडिया के पास है। ब्रह्मोस ब्रह्मपुत्रा एंड मॉस्को के साथ मिलकर बनाई है, रशिया के साथ। गिरावट आई थी 2018 में, नो डाउट अच्छी गिरावट थी, और गिरावट को आप देख सकते हो कितनी बड़ी ये गिरावट थी। 320 के लेवल से शेयर गिर के गया 180, लेकिन वैल्यू, वैल्यू वाले यही ढूंढते हैं कि करेक्शन कब रिजॉल्व हो। करेक्शन जैसे ही आपका रिजॉल्व हुआ 220 पे, और देखिए ये नहीं कि 180 पे खरीदना है 170 पे खरीदना, नहीं, करेक्शन रिजॉल्व होने का इंतजार कीजिए, मौके मिलेंगे आपको, बहुत सारे मौके मिलेंगे। और उसके बाद करेक्शन रिजॉल्व हुआ, एंट्री का मौका, बढ़िया एंट्री का मौका मैं कहूँगा, और ऐसे एंट्री के मौके बहुत कम होते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया। उसके बाद फिर से आपको थोड़ा सा देखिए तेजी आती है तो करेक्शन भी आता है, हल्की सी तेजी आई तो छोटा सा एक महीने करेक्शन भी आया, करेक्शन रिजॉल्व हुआ, आपको मिला दूसरा मौका एंट्री का, ये देख सकते हो। फिर देखिए करेक्शन रिजॉल्व हुआ, फिर से मिला एंट्री का मौका। तो ऐसे छोटे छोटे मौके मिलते रहेंगे, लेकिन शेयर चला गया 400 के लेवल तक। अब 400 के लेवल तक शेयर चला गया और आपको पता ही है फरवरी मार्च में सो सिचुएशन बनी और वो सिचुएशन हर कोई वाकिफ है उस सिचुएशन से, और शेयर को नीचे आना ही पड़ा, वापस 220 के लेवल पे ही आया जो पुराना यहाँ पे करेक्शन रिजॉल्व हुआ था। अब 220 के लेवल पे ये आया। करंट सिचुएशन अगर इस शेयर की देखी जाए तो 360 370 के लेवल पे है, यानी कि अगर आप 100 शेयर खरीदते हो तो आपके बैठ जा, बैठ जाते हैं 36,000 के लेवल पे, और अगर आप खरीदते हो 50 शेयर तो आपके बैठते हैं 18,000 एज पर करंट प्राइस। लेकिन मुझे लगता है कि किस तरीके से अगर थोड़ा छोटे टाइम फ्रेम में जाके देखेंगे समझेंगे तो आपको लगेगा अरे वाह करेक्शन आनी चाहिए या करेक्शन आ चुकी है या एंट्री का मौका है। जब आप छोटे टाइम फ्रेम में जाओगे देखोगे तभी आपको समझ में आएगा। फिलहाल देखिए मैं शेयर को देख पा रहा हूँ जिस तरीके से फरवरी से गिरावट आई और ऐसी गिरावट थी भयंकर वाली गिरावट। ये पीक लेवल देखिए आप 410 के आसपास का, और उसके बाद जो गिरावट आई वो भयंकर वाली गिरावट आपने देखी और स्टॉक को 210 के लेवल पे ले आई, मतलब ऑलमोस्ट 50% ड्रॉप। अब 50% ड्रॉप के बाद शेयर में तेजी आई, तेजी बिल्कुल अगर आप वीकली चार्ट्स को देखोगे तो पूरी की पूरी आपको तेजी देखने को मिल रही है। लेकिन मुझे लग रहा है पर्सनली मैं कहूँ, मुझे लगता है कि एटलीस्ट एक करेक्शन जो कि इसको थोड़ा सा इन लेवल्स पे तो लेके आए, 340 या फिर 308 इस रेंज में कहीं ना कहीं लेके आए और वो करेक्शन रिजॉल्व हो तो ज़्यादा बेटर सिचुएशन रहेगी, ज़्यादा बेटर सिचुएशन रहेगी वो करेक्शन रिजॉल्व हो। और देखते हैं, लेकिन या फिर ये लेवल 380 का ब्रेक हो, 380 370 का लेवल है, ये ब्रेक होना चाहिए। तो करेक्शन की रिक्वायरमेंट जरूर है यहाँ पे, एक, एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट 40-50 रुपए के आसपास की करेक्शन की रिक्वायरमेंट। अब डेली पे जाके देखते हैं कि कोई करेक्शन आई या नहीं आई, क्योंकि हम बार बार यहाँ पे करेक्शन करेक्शन की बात करें। देखिए छोटी छोटी करेक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट होती है।
आपने वीकली चार्ट पे देखा होगा बहुत सारे STOCKS ने आपका बियरिश क्रॉस आपको बना के दे दिया है, लेकिन चार्ट पे कोई भी बियरिश क्रॉस आपको बना के नहीं दिया। इवन डेली चार्ट पे भी बुलिश क्रॉस बन चुका है। एक बार ये क्रॉस बन जाए बुलिश क्रॉस 2050 EMA का, तो सबसे अच्छी बात होती है कि उसके बाद स्टॉक धीरे धीरे सबसे पहले 20 का सपोर्ट लेने की कोशिश करता है, अगर स्टॉक ज़्यादा फास्ट मोड में होता है तो, और या फिर थोड़ा सा अगर कभी करेक्शन ज़्यादा आ जाए तो फिर वो 50 के आसपास का सपोर्ट लेने की कोशिश करता है। और हमारी एक्सपेक्टेशन इस शेयर से यही एक्सपेक्टेशन थी कि ये शेयर इस रेंज में कहीं ना कहीं आए, यानी कि 350 से 340 की इस रेंज में, इन दोनों के बीच में कहीं से भी सपोर्ट ले और वो करेक्शन रिजॉल्व हो तो ज़्यादा बेटर सिचुएशन में रहेगा। अब यहाँ पे कंडीशन देखिए, प्राइस भी आपका 20 EMA से ऊपर है, 50 EMA से ऊपर है, इवन 20 50 से ऊपर है, और दूसरा आप देखोगे कि 200 डे मूविंग एवरेज के लाइन जो है वो भी उससे भी ऊपर प्राइस है। तो सारे फैक्टर्स जो है पॉजिटिव हैं, चाहे मंथली चार्ट को देखो, चाहे वीकली चार्ट को देखो, चाहे आप डेली चार्ट को देखो, सारे पॉजिटिव हैं। बट एक छोटी सी करेक्शन की रिक्वायरमेंट थी, वो करेक्शन आ जाती तो ज़्यादा बेटर रहता। फिलहाल शेयर देखिए 370-75 के लेवल से थोड़ा करेक्ट हुआ है आज की डेट में, थोड़ा सा नीचे जरूर आया है और उम्मीद कर रहे थे हम कि यहाँ पे ब्रेकआउट से पहले हल्का सा कंसोलिडेशन हो। अगर इस ब्रेकआउट को भी पार करना है तो थोड़ा सा एटलीस्ट एक आध दिन का कंसोलिडेशन यहाँ पे हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब बात करते हैं आवरली की। देखिए आवरली पे अगर आप देखोगे, देखिए जब ये क्रॉस बना था बुलिश क्रॉस, आज नहीं ये 7 मई को बन चुका है, और 7 मई को बनने के बाद आपने देखा इसमें एक दिन करेक्शन आई थी, इस करेक्शन को देखिए, लेकिन आपका बियरिश क्रॉस नहीं बना, जो कि अच्छी बात है और इंट्राडे वाले इन अपॉर्चुनिटीज को खूब यूज कर रहे होंगे। ये देखिए आज फिर से आवरली पे 50 का सपोर्ट लिया है, हल्का सा स्लिप प्राइस पहले हुआ था ये 18-19 के तारीख को, लेकिन अब देखिए 50 का सपोर्ट ले रहा है, जो कि एक पॉजिटिव बात है, अच्छी बात है। उम्मीद करेंगे कि ये जल्दी से जल्दी 376 के इस रेंज को पार करे ताकि और अच्छा ये ब्रेकआउट आए एक। लेकिन यहाँ पे जो है एक स्ट्रॉन्ग इस तरीके से सिचुएशन है, मैं इसको कहूँगा एक स्ट्रॉन्ग जो है सप्लाई जोन है 376 के रेंज में। पहले भी शेयर इस रेंज में गया हुआ है और वापस नीचे धकेल दिया गया, तो इसके लिए एक बहुत बढ़िया प्रेशर वाला वॉल्यूम चाहिए जो इसको पार कर पाए। देखिए किसी भी ब्रेकआउट के लिए वॉल्यूम काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और वॉल्यूम का प्रेशर, मतलब जितना अच्छा वॉल्यूम का प्रेशर हो उतनी तेजी से वो ब्रेकआउट जाता है। काफ़ी क्रिटिकल ब्रेकआउट ये है। और या फिर ब्रेकआउट के नियर थोड़ा सा कंसोलिडेशन हो, थोड़ा सा स्टॉक जो है वहाँ पे हॉल्ट करे। वो, वो हॉल्ट करने में क्या होता है, कई लोग इस साइकोलॉजी को नहीं समझ पाते। उस हॉल्ट करने में जो हॉल्ट वाला चार्ट ना, वहाँ पे क्या होता है कि आपके हैंड्स एक्सचेंज होते हैं। जो पुराना बायर है जिसने पहले शेयर को खरीदता है वो प्रॉफिट बुक करके निकलता है, जो नया बायर है वो मार्केट में आता है। जब नया बायर मार्केट में आएगा तो उसकी भी एक्सपेक्टेशन होगी यार मुझे भी कुछ पैसा मिले रिटर्न में, तो उसको होल्ड करके रखेगा और उसको खरीद के खरीदेगा। और जब नया बायर आएगा तो वो जो सेलर होगा वो प्रॉफिट में बेच रहा है। तो ये देखिए जो वो हैंड्स एक्सचेंज होंगे तो फ्रेश एनर्जी स्टॉक में आती है और उसकी वजह से शेयर जो है तेजी से भागने की कोशिश करता है। इसीलिए कहते हैं कि ब्रेकआउट के नियर कंसोलिडेशन काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर है।
वाइंड अप करता हूँ यहाँ पे वीडियो को। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए और इस तरीके से technical analysis आप भी सीख सकते हो, क्योंकि यहाँ पे जितने भी मेंबर हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो सब खुद ये चीज़ें एनालाइज करते हैं और खुद एक एक स्टॉक का जो भी है फीडबैक देते हैं कि इस स्टॉक में ये चल रहा है, इस स्टॉक में ये चल रहा है, जो भी पॉइंट उनको दिया जाता है वो उसका फीडबैक देता है। और इससे पहले मैंने एस्कॉर्ट्स का वीडियो बनाया था, वो सब मेंबर्स के ही फीडबैक्स दे कि हाँ भाई 920 915 पे पहुंचेगा, अब शेयर नीचे आएगा। देखिए बिल्कुल सटीक सटीक मैं कहूँगा एनालिसिस करते हैं और उसके बाद देखिए बोले नीचे आएगा, करेक्शन रिजॉल्व होगा, तब हम एंट्री करेंगे। तो यही नहीं, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मुझे लगी यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर जो सीख रहा है और उम्मीद करते हैं कि हर रिटेल इन्वेस्टर ये छोटी छोटी चीज़ें सीखे और टिप की जरूरत ना पड़े उसे। वाइंड अप करता हूँ, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करते जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। Thank you, thank you for watching the video.